जय भीम, नमो बुद्धाय। नमस्कार, मैं ramesh thete. लंबा अंतराल है, मैं लगभग तीन चार महीने से आपके साथ वार्तालाप नहीं किया हूँ। मैंने बोला था अभी एक सात आठ दिन पहले कि मैं एक तारीख को आपसे रूबरू हो जाऊँगा, और आज तो बड़ा दिन है, एक जनवरी शौर्य दिन, और इसीलिए शौर्य दिन की सभी को मंगल कामना प्रेषित करता हूँ। और आपसे जो मुझे बात करना है, जो वार्तालाप करना है, उसकी शुरुआत मैं इस बात से करता हूँ कि बाबा साहब ने अपने मूवमेंट में जो जो हमें मार्गदर्शन किया है उन्होंने, और जो बातें हमें बताई हैं, उन बातों को ध्यान में रखते हुए हमारे लोगों को क्या करना चाहिए, कैसा अपना काम करना चाहिए, कैसा मिशन आगे ले जाना चाहिए, यही बात हमारे मन में हमेशा रहती है। और जब प्रोडक्शन हाउस शुरू किया था और the battle of Bhima Koregaon film को प्रोड्यूस करने का निर्णय हम लोगों ने लिया था, तो यही बात मन में थी कि उतार चढ़ाव तो आएंगे। बाबा साहब के जीवन में भी उतार चढ़ाव बहुत आए और ऐसी परिस्थितियां निर्मित हुई थी कि क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन बाबा साहब ने अपना काम कभी रोका नहीं। उतार चढ़ाव आते रहे लेकिन कारवां आगे बढ़ता रहा। अब देखिए, एक तो प्रोडक्शन हाउस जो फिल्में बनाने का काम करता है प्रोडक्शन हाउस, और उसमें भी the battle of Bhima Koregaon जैसा विषय, यानी कि अपने आप में अंगार को अपने हाथ में लेकर के चलने का विषय, ऐसे विषय पर जब ऐतिहासिक film the battle of Bhima Koregaon बनाने का निर्णय हमने लिया था, तो हमें इतना तो पता था कि ये इतना आसान नहीं है। लेकिन जब कोरोना आ गया और हमने 2 फरवरी 2020 को शूटिंग शुरू की थी और 16 मार्च 2020 तक की ये शूटिंग चली और कोरोना के कारण बंद करना पड़ा। उसके बाद की जो परिस्थितियां हैं, मैं विस्तृत रूप से, विस्तार से मैं आपको बताने की कोशिश नहीं करूंगा आज, और बताना ही नहीं है, और निगेटिव बातों में तो आज जाना ही नहीं मुझे। लेकिन आप यकीन मानिए कि इस फिल्म को बनाने का जो जज्बा हमारे मन में था वो आज भी कायम है, और बल्कि अनुभव के आधार पर हमने ये देखा है, बल्कि ये समझ लिया है कि अगर पहले एक से दस के स्केल पर हमारा विजन पहले एक था, तो अभी दस रख करके हमें कैसे आगे जाना है, इसका पूरा प्लानिंग हमने कर लिया है। अनुभव इतना तगड़ा है, कड़वा अनुभव ज़्यादा है, मीठा अनुभव कम है, क्योंकि विषय ऐसा है। तो फिर इसमें और मजबूती से आगे जाने की ज़रूरत है, ये मैंने महसूस किया। और हमारी जो टीम है, यानी कि अपनी टीम है, प्रोडक्शन हाउस की जो टीम है, इस टीम में जो कर्तव्य दक्ष लोग थे और आज भी हैं, जो कमिटेड लोग थे और आज भी हैं, मैं उनको तो साधुवाद दूंगा ही दूंगा, लेकिन जिन्होंने इस प्रोजेक्ट को डिरेल करने की कोशिश की, मैं उनको भी धन्यवाद देना चाहता हूं, क्योंकि उन्होंने हमारी आंखें खोल दी। और ये आंखें खोलने का जो काम है इतना कष्टदायक था, और पीड़ा इतनी बड़ी थी कि हर संभव कोशिश की गई कि इस प्रोजेक्ट को डिरेल किया जाए। जो डिरेल करने वाले लोग थे वो खुद डिरेल होके चले गए, क्योंकि हमने उनकी कुछ नहीं चलने दी। हमारा नुकसान बड़ा हुआ, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इस प्रोजेक्ट को अगर हमने डिरेल नहीं होने दिया और वो जज्बा कायम रखा, तो उसका सबसे बड़ा अगर कोई कारण है तो वो है बाबा साहब का विचार। कुछ भी हो जाए लेकिन इस फिल्म को हमको बनाना है, ये बात जो हमारे मन में थी वो बात को ध्यान में रखते हुए हमने निर्णय लिया कि अब बड़े विजन के साथ में इस फिल्म को बनाना है। और आप यकीन मानिए, इस फिल्म को रिलीज़ करने में जो डिले हो रहा है वो महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि समाज इसका इंतजार कर रहा है। मुझे बहुत लोग फ़ोन करते हैं, रात के बारह-बारह बजे कोई फ़ोन करता है, गांव का एक कोई व्यक्ति फ़ोन करता है, अरे साहब आप कब कब रिलीज़ कर रहे हो, हम बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, आप कब रिलीज़ कर रहे हैं। हर जगह मैं जहाँ जाता हूँ लोग यही पूछते हैं। लोगों को अभी ये लगने लगा था कि ये फिल्म आएगी ही नहीं। अभी गिने चुने लोग कुछ आज भी कह रहे हैं कि अरे ये फिल्म तो नहीं आएगी, अब कहाँ, अरे कहाँ साहब आपका, आप कैसे करोगे, अब ये तो विरोध करने वाले लोग बहुत है, इसको होने ही नहीं देंगे, और मनुवादी ये वो। हाँ, मनुवादी घुस गए थे ना, हमारे प्रोडक्शन में भी घुस गए थे, लेकिन उन्होंने हमारा नुकसान किया और, और फिर हमने उनको बाहर किया। इस प्रोजेक्ट को एक ड्रीम के रूप में, क्योंकि ये समाज को आगे ले जाने की बात है, the battle of Bhima Koregaon ये छोटा विषय नहीं है। भी अभी तो अभी तो देखिए आप, अभी तो फिल्म रिलीज नहीं हुई है, और आज के तारीख में मतलब 1 जनवरी को जो लोग हमारे भीमा कोरेगांव जा करके वहाँ पे सल्यूट करते हैं हमारे लोग, वो, वो क्यों जाते हैं? क्योंकि वो एक निशानी है, एक बौद्ध चिन्ह है, अस्मिता का प्रतीक है। उस चिन्ह को, उस प्रतीक को ही नेस्तानाबूत करने की बात कुछ लोग कर रहे हैं। अब क्या छोटी बात है क्या ये? और इसीलिए the battle of Bhima Koregaon जैसी फिल्म आना जरूरी है और ये आएगी। हाँ, बजट के कुछ विषय थे, मैंने मेरी, मेरी जो पूंजी थी वो तो लगाई थी, कुछ लोगों के, हमारे छोटे-छोटे लोग हैं उनकी पूंजी थी वो लगाई थी। इसके बाद में भी जब कोरोना ने हमको डेल-, डेंट किया, एक धक्का दिया, और जब बजट की बात आई तो मैं फिर लोगों के पास आया, हमारे लोगों के पास आया, तब तक नहीं आया था क्योंकि तब तक ज़रूरत नहीं थी। तब हमने बोला था कि vip passes आप ले लीजिए, पाँच सौ रुपये का vip passes. हमने कोशिश करी है लोगों को बोलने की कि आप vip passes लीजिए और इससे जो बजट होगा उसका फिल्म में लग सकता है ये, और एक सपोर्ट होगा। लेकिन देखिए अब तीस करोड़ लोग, दस ही करोड़ मान लो आप, दस करोड़ लोग में से, लोगों में से मैंने ये सोचा था कम से कम पाँच लाख लोग vip passes लेंगे, पाँच सौ रुपये क्या लगता है? पाँच लाख जो हमारे सरकारी अधिकारी कर्मचारी है, इन्होंने अगर ठान लिया होता कि एक पास हमको लेना है तो बहुत बड़ा सपोर्ट हो जाता, लेकिन लिए कितने लोगों ने? मात्र बीस हज़ार से भी कम, यानी एग्जैक्टली अट्ठारह हज़ार नौ सौ चौरानवे लोगों ने vip passes लिए। लगभग एक करोड़ की राशि मान लीजिए, अब 94 लाख होता है इसमें, उतना आया। और इससे हमारे बजट में तो कोई ज़्यादा कोई फ़र्क पड़ा नहीं है, कोई सपोर्ट तो हुआ नहीं, लेकिन फिर भी हमने ये सोचा कि जैसे जैसे ये फिल्म रिलीज़ होने का समय आएगा वैसे वैसे फिर लोगों का रुझान इसमें बढ़ेगा और लोग फिर vip passes खरीदेंगे और इस फिल्म को हिट कराएंगे, सुपर हिट कराएंगे। होगी ज़रूर, सुपर हिट होंगी, हमें मालूम है। लेकिन अभी आज के तारीख में ऐसे कुछ लोग हैं जिनको लगता है कि भाई अरे बहुत टाइम हो गया, ये फिल्म रिलीज़ नहीं होगी और आप तो साहब ऐसा करिए कि हमारे पैसे वापस कर दीजिए। कुछ लोग, बहुत ही कम लोग हैं ऐसे, कुछ लोगों के हमने पैसे भी वापस कर दिए, कोई बात नहीं है। और आज भी मैं ये कहना चाहता हूँ कि अधिकांश लोग जो है वेट करने को तैयार हैं, बशर्ते यह है कि आप फिल्म जल्द से जल्द रिलीज़ करें, कोशिश हमारी वही है। लेकिन फिर भी अगर किसी को लगता है कि हम, मतलब आप में से ऐसे कुछ लोग अगर हमें ऐसा कहते हैं कि साहब अभी हमारे पैसे वापस कर दीजिए, तो हमें कोई देर नहीं लगेगी, देर नहीं लगेगी, हम करेंगे वापस पैसे। अगर आप चाहते हो तो पैसे वापस भी करेंगे, लेकिन मुझे मालूम है ऐसे बहुत कम लोग हैं, अधिकांश लोग जो है इंतज़ार करना चाहते हैं। अगर इसके संबंध में कोई भी बात आपके मन में हो तो आप ज़रूर हमसे संपर्क करिएगा। लेकिन मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूँ, वैसे मेरे दिमाग में जो ख्याल है वो ये है कि vip passes अपने आप में एक ऐसा उदाहरण होगा कि जो फिल्में हिट होने का जो सिलसिला बॉलीवुड में, इंडियन सिनेमा में अभी तक का चला है, गिने चुने नाम है उसमें जो सुपरहिट हुई हैं, बड़ा बिजनेस उन्होंने किया है। हम बिजनेस की बात इसलिए कर रहे हैं, पैसे कमाना एक अपने आप में अलग बात है क्योंकि वो समाज के हित की बात है, लेकिन उससे बड़ी बात क्या है कि अगर the battle of Bhima Koregaon आपने सुपरहिट करना है तो हमारे लोगों को तो आगे आना पड़ेगा। और क्यों ना ये 500 करोड़ के क्लब में जाए, थाउजेंड, थाउजेंड करोड़ के क्लब में जाए, इसके लिए आवश्यक तो है ही है। लोगों का सपोर्ट अगर नहीं मिलेगा तो फिर कैसे होगी? और इससे जो पैसा आएगा वो समाज के लिए यूज किया जाएगा। तो इसके पहले तो मैंने कई बार बोला ही है, आज भी बोल रहा हूं मैं। तो vip passes का जो उदाहरण आपके सामने कंपनी के द्वारा पेश किया गया है, हम सब लोगों ने किया है, आप ही लोगों के प्रस्ताव के आधार पर यह किया गया था हमने, हमारे द्वारा। तो उसको कोई ऐसी बात अपने मन में लेकर के ऐसा कोई सोच नहीं लेना आप लोग कि हमने दो साल पहले आपकी vip passes खरीदी थी, अभी तक क्या आपने रिलीज नहीं किया। विश्वास बना के रखिएगा, फिल्म रिलीज होगी, इसी वर्ष रिलीज होगी, यानी कि 2023 में यह फिल्म रिलीज होगी।
और आप देखेंगे कि हर हफ्ते इस फिल्म के शूटिंग के संबंध में, रिलीज करने के संबंध में या जो भी विषय इसके संबंध में होंगे, पर वीक जो है एक वीडियो मैं खुद लेके आऊंगा और आपसे वार्तालाप करते रहेंगे, तो आपके मन में कोई ऐसी दुविधा नहीं होगी। और अगर कोई सवाल है, कोई प्रश्न है, तो आप और हम इस पे बात करके आप संतुष्ट हो जाएंगे, इस, इस, ऐसा काम करेंगे। तो मैं आज भी निवेदन करता हूं कि इस फिल्म का सपोर्ट कीजिएगा और सपोर्ट करेंगे तो हम आगे जाएंगे। दूसरा विषय ये है, हमने बोला था कि ये ramesh thete films limited, ये कंपनी जो है, नाम मेरा जरूर है लेकिन ये समाज की कंपनी है और इस कंपनी को आगे ले जाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इसी से, जो मैंने एक बार आप लोगों से कहा था कि आर्थिक क्रांति से सामाजिक क्रांति की ओर, मैं बोल बोल करके अभी आपको ऐसी कोई बात जो है आपके दिमाग में डालना नहीं चाहता हूं कि आप उसको मजाक में उड़ा लें, अरे साहब ये क्या बोल रहे हो आप। लेकिन आप देख लेना कि आगे जो है हमारे समाज को दिशा देने में rtf कंपनी का बड़ा योगदान होगा और हमारे गांव-गांव के लोग, शहर के लोग, जो युवा साथी हैं, हमारी महिलाएं हैं, हमारी बेटियां हैं, इन सबको एक ऊर्जा देने का काम इस कंपनी के द्वारा और एक इस, इस विजन के द्वारा होगा। इसलिए मैंने कहा था कि आप कंपनी के शेयर होल्डर बनिए और जो लोग शेयर होल्डर बने हैं, मैं उनके लिए एक बात बताना चाहता हूं। लगभग सात हज़ार तीन सौ ग्यारह लोगों ने शेयर्स लिए हैं, चौदह सौ रुपये का एक शेयर। मैंने ये कहा था कि आप एक साल रखिए, एक साल के बाद आपको इसमें क्या फ़ायदा होगा आपको दिखाई देगा। मैं ये कहना चाहता हूं कि बहुत अच्छा समय हमारे शेयर होल्डर्स के लिए आने वाला है और उनके लिए कंपनी के माध्यम से क्या किया जा सकता है, अब आने वाले वीडियो में जो एक दस तारीख के आसपास एक वीडियो आएगा, इसके संबंध में एक मैं एक ऐलान करूंगा और आपको लगेगा कि अगर मैंने कहा था तो फिर कंपनी के द्वारा ये बात बताई गई है। ये बात बताने के बाद हमारे शेयर होल्डर्स को ऐसा लगेगा कि वाकई जैसा कंपनी ने बोला वैसा किया। और मैं करना चाहता हूं वो जो घोषणा है उसके संबंध में जो हमारे शेयर होल्डर्स को लाभान्वित करने की बात है, डिटेल में उसे बात करूंगा। केवल इतना कहना चाहता हूं आज के तारीख में कि आज भी आपके सामने ये मौका है कि ramesh thete films limited के शेयर्स आप खरीदो। अगर आप शेयर्स खरीदेंगे तो कंपनी से आपको फ़ायदा ही होगा और अच्छा फ़ायदा होगा। मैं चाहता हूं आप सक्षम बने, आप हमारे साथी बने, एक शेयर होल्डर बनकर के इस समाज की सेवा करें। और एक शेयर केवल चौदह सौ रुपये का शेयर है, अब इसमें आपको क्या लाभ होगा आपको दिखाई देगा। हम कोई ऐसी वैसी बात नहीं करना चाहते हैं, करके दिखाएंगे तो आपको पता चलेगा कि आपको इसमें फ़ायदा क्या है।
बैंक से तो ज़्यादा ही फायदा होगा, इसमें कोई शक नहीं है। और अगर आप ये शेयर खरीदते हैं तो एक साथी के रूप में हम आपको पाएंगे। मेरा निवेदन है, सारे सरकारी कर्मचारी, सारे अधिकारी, हमारे सक्षम लोग, गांव के लोग, शहर के लोग, चाहे जो हो, जो बाबा साहब के मिशन में अपना योगदान देना चाहते हैं, वो इस कंपनी के शेयर होल्डर बने। और शेयर होल्डर बनने के लिए आपको क्या करना है, इसके वीडियोस बहुत सारे हैं। केवल आपको गूगल पे के माध्यम से, मेरा गूगल पे नंबर nine eight nine three four double eight nine seven five और नाम है RAMESH S THETE, आपको आपके स्क्रीन पर दिखाई देगा। इस पर आपको राशि भेजना है और Whatsapp पे इसका मैसेज डालना है। इसके साथ आपका नाम, आपका पता, आपका मोबाइल नंबर और वो पेमेंट का स्क्रीनशॉट, ये आप शेयर करना है मेरे Whatsapp number nine eight nine three four double eight nine seven five इस पे करना है। और आप शेयर होल्डर बनेंगे, आपको शेयर सर्टिफिकेट भेजा जाएगा, आपका डीमैट अकाउंट ओपन होगा और इस प्रकार से आप कंपनी के एक साथी के रूप में उभर करके आएंगे। केवल इतनी बात है कि आपको शेयर होल्डर बनना है, आप बनिए, आपको फायदा होगा। नंबर दो, जो vip passes है, vip passes भी आप खरीद सकते हैं। और पांच सौ रुपए से क्या होता है, अगर दस करोड़ बीस करोड़ लोग हैं, उनमें से पांच लाख लोग, मैं चाहता हूं पांच लाख लोग, पांच ही लाख हमको शेयर्स बेचने हैं। अगर एक शेयर भी किसी ने लिया ना, अब सॉरी vip pass लिया ना, तो वो भी जो है बड़ी बात हो जाएगी। पांच लाख अगर vip passes इसमें खरीदे जाते हैं तो इसका एक इफेक्ट होगा और लगेगा कि ये फिल्म रिलीज होने के पहले ही अपनी सफलता की ओर बढ़ रही है। और मुझे मालूम है आप सभी लोग साथ देंगे, आपका नुकसान इसमें बिल्कुल नहीं होगा। फ़ायदा क्या-क्या है, आपका लकी ड्रॉज क्या-क्या है, ये हमने सब बताया है। अभी तक आपको ऐसी कार्यवाही नहीं दिखाई दी होगी जिसमें आपको यह लगे कि आपका इसमें नुकसान हो। बिल्कुल नुकसान नहीं होगा। आप कंपनी का साथ दीजिए, ये कंपनी आपकी है, बाबा साहब के विचारों की कंपनी है, इसलिए मैं निवेदन करता हूं शेयर होल्डर बनिए और साथ ही साथ vip passes खरीद करके the battle of Bhima Koregaon और आने वाली सभी फिल्मों को आपका समर्थन दीजिएगा। vip passes के माध्यम से और ना शेयर्स के माध्यम से हमने ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे आपका नुकसान हो, जिससे आपके अंदर का जो विश्वास हो डगमगा जाए, ऐसा कुछ नहीं है। बल्कि जब आप देखेंगे, हमारा काम देखेंगे, कंपनी का काम देखेंगे, फिल्म रिलीज करने का काम देखेंगे और दूसरा शेयर होल्डर्स को लाभान्वित करने का काम देखेंगे, तो एक बहुजन समाज के अंदर एक ऐसा ऐसा नैरेटिव क्रिएट हो जाएगा कि इस तरह का काम हमारे बहुजन समाज के लोगों ने करना चाहिए।
एक रुपया अभी तक के मैंने किसी किसी का नहीं खाया है। मुझे चाहे कितना भी नुकसान होने दो, लेकिन ये बात बिल्कुल नहीं होने देंगे कि किसी का नुकसान हो। हाँ, विलंब हुआ है, हम जानते हैं विलंब हुआ है। हमारे साथी जो जिन्होंने जिन्होंने हेल्प की है, कम लोग हैं जिन्होंने हेल्प की है, जो सपोर्ट किया है, ऐसे बहुत कम लोग हैं। और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने सक्षम होने के बावजूद कोई सपोर्ट नहीं किया, लेकिन हमारे मन में कोई मलाल नहीं है। ऐसे लोग हैं समाज में, उनको छोड़िएगा, लेकिन एक ऐसी नई शक्ति पैदा करने का काम जो है इस कंपनी के द्वारा होगा, ऐसा मुझे लगता है। तीसरी बात जो बहुत ज़रूरी है, जो आप, आपसे बात मेरे को करना है, बाबा साहब ने कहा था मैं भारत बौद्धमय करूंगा, भारत को मैं बौद्धमय करूंगा। भारत को बौद्धमय करने के लिए हमारे लोग लगे हुए हैं, बहुत लोग प्रयास कर रहे हैं, लेकिन सार्थक प्रयास अगर होने हैं तो फिर एक ऐसा कुछ नैरेटिव क्रिएट होना चाहिए जिसके माध्यम से आ, हम लोग कुछ ऐसा जागृति का काम करें, वो काम हमारे हाथ से होना चाहिए। अब देखिए, प्रोडक्शन हाउस है, हमारे साथी सुधीर मेश्राम जी एडिटर है चैनल के, Equality News के, इक्वालिटी सिनेमा के, मैं तो चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर हूँ। मुझे लगता है कि अगर बाबा साहब के सपने को साकार करने की दिशा में ले जाना है तो एक ऐसा एक प्लेटफॉर्म क्रिएट होना चाहिए जो कि बौद्ध धम्म को ध्यान में रखते हुए कुछ करे। अब देखिए, प्रोडक्शन हाउस है तो हमारे पास सारा सारा वो सेटअप है। तथागत बुद्ध के जीवन पर, बुद्धिज्म के प्रिंसिपल्स पर, कहानियों पर और ऐसी बातों पर ऐसी डॉक्यूमेंट्रीज बन सकती हैं, ऐसे न्यूज़ आइटम्स बन सकते हैं, सिंपोजियम्स हो सकते हैं, सेमिनार्स हो सकते हैं, संगोष्ठियाँ हो सकती है, और इससे संबंधित जो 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 बातें जो हम लोग कर सकते हैं एक ऐसे चैनल के माध्यम से हो सकता है। और इसीलिए Equality News और इक्वालिटी सिनेमा को थोड़ा सा बाजू में रख के, क्योंकि न्यूज़ चैनल बहुत है हमारे पास, एक नया एक विचार मतलब पूरे पूरे डिस्कशन के माध्यम से एक निचोड़ के रूप में सामने आया है कि हम हमारा जो फोकस है, चूंकि हमारा प्रोडक्शन हाउस है इसलिए एक बहुत अच्छा काम हो सकता है। और इसी के लिए जो है ये चैनल जो Equality News और इक्वालिटी सिनेमा है, इन चैनल्स को मर्ज करते हुए हम एक नया चैनल जिसका नाम बुद्धिस्ट इंडिया होगा, ये चालू करना चाहते हैं। और आप देखेंगे ये चैनल पहले से बेहतर तरीके से जो जो अनुभव हमको आए हैं उन अनुभवों को ध्यान में रखते हुए, हमारी जो टीम है उस टीम के कॉम्पिटेंस को ध्यान में रखते हुए और हमें जो काम करना है अनुभव के आधार पर आगे ले जाना है हमारे मिशन को, उस मिशन को ध्यान में रखते हुए बुद्धिस्ट इंडिया नाम के चैनल को हम लॉन्च करना चाहते हैं, मतलब मर्ज करना चाहते हैं। सेटअप वही है, Equality News और इक्वालिटी सिनेमा। अब ये फाइनल चीज़ें जो है अब उभर करके आ रही हैं और बहुत जल्द जो है आप लोग ये देखेंगे कि एक production house Ramesh Thete films limited completely films को लेके वो एक सेटअप है, वो कंपनी है। और दूसरा बुद्धिज़्म, बौद्ध धर्म को घर घर तक पहुंचाने का जो काम है उसको करने के लिए और बाबा साहब के सपने को साकार करने के लिए बुद्धिस्ट इंडिया नाम के चैनल को लॉन्च करना चाहते हैं। वो लॉन्च होगा। मैं चाहता हूं आप इसका सपोर्ट जरूर करें। इसमें सारी चीजें होंगी, जो जो घटनाएं घटित होती हैं, हम लोग टीम जो है हमारी हर जगह जाएगी, विजिट करेगी और ऐसे विषयों को आपके सामने लाएंगी इस चैनल के माध्यम से और बाबा साहब के सपने को साकार करने के लिए अपना प्रयास करेगी। तो ये काम जो है ये सार्थक रूप से हो सकता है क्योंकि हमारी टीम सक्षम है, हमारे पास टेक्निकल सेटअप है, प्रोडक्शन हाउस है और ये सब मिला करके ये दो तरह के काम जो है हमारे हाथ से होने वाले हैं। और फाइनली एक चीज़ मैं कहना कहना चाहता हूँ कि ये मेरा अकेले का काम नहीं है। मैंने कोई ठेका नहीं लिया है कि अगर घर परिवार छोड़ करके इसी काम में अगर मैं, मैं लगा हूँ तो इसका कारण है रिटायरमेंट के बाद में आईएएस की नौकरी के बाद जो है, रिटायरमेंट के बाद जैसा मैंने पहले कहा, लोग तो आराम करते हैं, बढ़िया मज़ा करते हैं, हमने वो नहीं किया है और समाज की सेवा करने का अगर काम अपने हाथ में लिया है तो इसका कोई कारण है। और वो कारण मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो आप नौकरी में कर सके वो आपने किया, वो एक ऑफिशियल बात थी, आपके पास पावर था। अभी आपको वो नौकरी करने के बाद क्या कर सकते हो आप, समाज की सेवा कैसे कर सकते हो, क्योंकि आपके आपके ऊपर कोई अभी बंधन नहीं है, कोई पाबंदी नहीं है कि आप ये नहीं कर सकते वो नहीं कर सकते। तो सार्थक रूप से आप समाज को आगे ले जाने के लिए, आर्थिक क्रांति से सामाजिक क्रांति की ओर ले जाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, ये बहुत बड़ा विषय है। मुझे मालूम है कि इसमें मुझे बहुत तकलीफ हुई है और कई लोगों ने ये बोला कि अरे ये, ये आपके तो आराम के दिन थे, आप क्यों क्यों इस लफड़े में पड़े हो, क्यों ये the battle of Bhima Koregaon और ये Equality News चैनल और ये फलाना और ठिकाना और ये और वो, क्यों आप अपना पैसा बर्बाद कर रहे हो? उनको समझ में नहीं आया। ये लोग जो कहते हैं ना ऐसा कि भैया आपने ऐसा क्यों किया, उनको ये समझ में नहीं आया बाबा साहब बाबा साहब का विजन क्या था। बाबा साहब का विजन क्या था? बहुत लोग बातें बहुत करते हैं। अम्बेडकरवाद अपने आप में अंगार है, अंगार को हाथ में लेना ताकत चाहिए इसकी। बोलते तो बहुत लोग हैं मैं आम्बेडकरवादी हूँ, आम्बेडकरवादी हूँ, लेकिन आम्बेडकरवादी होना और बरकरार रखना अपने आप को आम्बेडकरवादी के रूप में बहुत बड़ी चीज़ है। मैंने चाहे कितनी भी मेहनत की हो, कितना भी मेरे मुझे तकलीफ हुई हो, लेकिन रास्ता कभी नहीं छोड़ा और ना कभी छोड़ूंगा। आपकी सेवा करना है, समाज की सेवा करना है, और जो गरीब लोग हैं हमारे समाज के गरीब लोग हैं और ख़ास करके युवा, इनको जो दिशा देना है वो आप देखेंगे आने वाले वीडियोस में देखेंगे अपन सब मिलके क्या कर सकते हैं। और एक आर्थिक क्रांति के माध्यम से आर्थिक क्रांति आएगी। मुझे किसी से किसी से कोई एक रुपए की मतलब अपेक्षा नहीं है, ये चंदा दो, ये दान दो, ये ये बात नहीं है। एक प्रोफेशनल तरीके से प्रोफेशनल तरीके से समाज के अंदर आर्थिक क्रांति से सामाजिक क्रांति कैसे आ सकती है, इसका एक मॉड्यूल है, उस मॉड्यूल पे काम कर रहा हूं मैं। मैं बहुत जल्द जो है मूर्त रूप से, केवल बातें नहीं, मूर्त रूप से आपको बताएंगे कि हम हम क्या कर सकते हैं। और अगर हमारे युवाओं की एनर्जी को एक चैनलाइज किया और एक नई दिशा दी तो आप देखेंगे एक नैरेटिव खड़ा हो जाएगा इस देश में। बहुजन समाज के लोगों को आर्थिक क्रांति से सामाजिक क्रांति की ओर ले जाने का जो मॉड्यूल है वो खड़ा हो जाएगा और इसी मॉड्यूल के माध्यम से समाज की सेवा हो सकती है। ये सेवा करना चाहते हैं। मैं फिर से आपसे, आपके साथी के रूप में एक निवेदन करना चाहता हूं, मुझ पर विश्वास रखिएगा। देरी जरूर है लेकिन आपका विश्वास कभी तोड़ूंगा नहीं। एक रुपया किसी का खाऊंगा नहीं, किसी का नुकसान करूंगा नहीं, मेरा होने दो, लेकिन समाज के एक भी व्यक्ति को ऐसा कभी नहीं लगेगा कि ramesh thete ने मेरा एक रुपया खाया करके। मुझे जरूरत नहीं है, मैं पैसा कमाने के लिए नहीं आया हूं। मैं फिर से कह रहा हूं, लोगों को पैसा कमा के देने के लिए आया हूं और बाबा साहब के सपने को साकार करने के लिए आया हूं और एक नई ऊर्जा इस समाज में पैदा हो इसके लिए आया हूं। विश्वास रखिएगा, the battle of Bhima Koregaon release होगी, बहुत बड़े विजन के साथ रिलीज होगी। इसका ग्रैंजर जो है वो बहुत बड़ा होगा। ये ऐतिहासिक फिल्म है, इतिहास रचेगी। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय भीम, नमो बुद्धाय, नमस्कार।